हेलो साथियों, नमस्कार। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं बहुत अच्छे होंगे। तो आज ये है क्लास टू है, यानी मैं इसमें जो करा रहा हूँ एनटीपीसी में जितना भी सारा शिफ्ट में क्वेश्चन पूछा गया है तो उन सभी का मैं क्वेश्चन कलेक्ट किया हूँ और सारा क्वेश्चन मैं करवाने वाला हूँ GKGS का, ठीक है। तो आज इसका एक एक वीडियो जो है ऑलरेडी अपलोड हो चुका है, आप नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहाँ से आप देख लीजिए उस वीडियो को। और ये आज क्लास ये टू है, ठीक है। और ये जो क्वेश्चन अभी जो बचा हुआ है ये आपका जो है अट्ठाईस दिसंबर का है, ठीक है। अट्ठाईस दिसंबर का ये सेकेंड शिफ्ट का क्वेश्चन है, ठीक है। सेकेंड शिफ्ट का क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो चलिए इस क्वेश्चन को देख लेते हैं कौन कौन सी क्वेश्चन कुछ पीछे मतलब कल वीडियो में बताए थे उसमें से दो चार पाँच क्वेश्चन है जो कि बचा हुआ है, तो उसको कर लेते हैं। फिर उनतीस तारीख को जो एग्जाम हुआ था उसके बारे में देख लेंगे उस क्वेश्चन को, ठीक है। चलिए आपके सामने ये पहला क्वेश्चन है कि मिशन इंद्रधनुष किससे संबंधित है। तो मिशन इंद्रधनुष जो है सो सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों से संबंधित है। किससे? सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक से संबंधित है मिशन इंद्रधनुष, ठीक है। उसके बाद आगे बात करेंगे कि वायु प्रदूषक का संकेत क्या है। तो वायु प्रदूषक का संकेत जो है वो आपका लाइकेन हो जाएगा, ठीक है, लाइकेन हो जाएगा वायु प्रदूषण का संकेत। अगला क्वेश्चन है कि गीता रहस्य ग्रंथ की रचना किसने की थी। तो गीता रहस्य ग्रंथ की रचना जो की थी बाल गंगाधर तिलक ने की थी। किसने? बाल गंगाधर तिलक ने, ठीक है। आगे देख लेते हैं कि विटामिन ई का रासायनिक नाम पूछा गया था। तो विटामिन ई का रासायनिक नाम क्या होता है? टोकोफेरॉल होता है। क्या होता है? टोकोफेरॉल होता है। अगला क्वेश्चन था कि धान के खेत में <clears throat> कौन सी गैस निकलती है। तो धान की खेती जो होती है उसमें आपका मीथेन गैस निकलती है, यानी सी एच फोर, ठीक है, मीथेन गैस निकलती है। अगला क्वेश्चन था कि अनुच्छेद बारह सौ पैंतीस, बारह से लेकर के और कितना पैंतीस, इसके किससे संबंधित है ये पूछा गया है। तो ये जो है से आपका मूल अधिकार से संबंधित है, बारह से पैंतीस ये अनुच्छेद जो है सो, ठीक है, मूल अधिकार से। अगला क्वेश्चन है कि अक्षांश और देशांतर रेखा के बीच का कोण कितना होता है। तो अक्षांश और देशांतर रेखा के बीच का कोण जो होता है साढ़े छियासठ डिग्री का होता है। कितना होता है? साढ़े छियासठ डिग्री का होता है, ध्यान रखिएगा। तो ये था अट्ठाईस दिसंबर का सेकेंड शिफ्ट का क्वेश्चन था। अब जो मैं करने वाला हूँ उनतीस दिसंबर का फर्स्ट शिफ्ट का क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। उनतीस दिसंबर फर्स्ट शिफ्ट में जो क्वेश्चन पूछा गया था उन सभी का क्वेश्चन देखने वाले हैं, कौन सा क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। चलिए आपके सामने ये रहा पहला क्वेश्चन कि सेल का वर्तमान अध्यक्ष मतलब कौन है, ये पूछा गया था। तो सेल जो होता है उसका जो वर्तमान अध्यक्ष जो है वो सोमा मंडल है, ठीक है। कौन है? सोमा मंडल। अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि रॉबर्ट हुक ने किसकी खोज की थी। तो रॉबर्ट हुक ने यानी कोशिका की खोज की थी और कोशिका कैसा था? तो डेड सेल था, ठीक है, डेड सेल था। तो आपको पूछा जाएगा कि रॉबर्ट हुक, तो ये डेड सेल याद रखिएगा, तो आपका उत्तर हो जाएगा कोशिका का खोज की थी, लेकिन कोशिका कैसा था? तो डेड था, ठीक है।
चलिए अगला क्वेश्चन है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना 28 दिसंबर 1885 में, 28 दिसंबर 1885 में स्थापना हुई थी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का, ठीक है ना। चलिए आगे देख लेते हैं। सर्वप्रथम स्वराज शब्द किस कांग्रेस अधिवेशन में लाया गया था? तो स्वराज शब्द जो है सो ये आपका कोलकाता अधिवेशन 1906 में जो हुआ था उसी में लाया गया था स्वराज शब्द, ठीक है, ये क्वेश्चन पूछा गया था। उसके बाद अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया था कि सांची के स्तूप को कब यूनेस्को के विश्व धरोहर में शामिल किया गया था, ये पूछा गया था, ठीक है। तो यूनेस्को का सांची का स्तूप जो है ये अट्ठारह सौ नवासी ईस्वी में जो है सो यूनेस्को के विश्व धरोहर सूची में जो है सो शामिल किया गया था, ये उन्नीस मतलब अट्ठारह सौ नवासी में किया गया था, ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो ये क्वेश्चन पूछा गया था सांची के स्तूप को कब यूनेस्को के विश्व धरोहर में शामिल किया गया था, तो अट्ठारह सौ नवासी में। अगला क्वेश्चन है आपके सामने कि कौन सा देश मानव विकास सूचकांक में प्रथम स्थान पर है, ठीक है, तो एच डी आई, ठीक है ना, इसमें जो है से प्रथम स्थान पर कौन सा है? तो नॉर्वे देश जो है ये प्रथम स्थान पर है एच डी आई यानी ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में, यानी मानव विकास सूचकांक में, ठीक है, प्रथम स्थान पर नॉर्वे है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि विश्व पर्यावरण दिवस 2018 का थीम क्या था? तो 2018 का थीम पूछा गया था, ठीक है, तो थीम था 2018 का बीट प्लास्टिक पॉल्यूशन। क्या था? बीट प्लास्टिक पॉल्यूशन 2018 का थीम था विश्व पर्यावरण दिवस का। चलिए आगे देख लेते हैं। तेलंगाना के वर्तमान राज्यपाल कौन है? तो तेलंगाना के वर्तमान राज्यपाल जो है सो तमिलिसाई सुंदरराजन था, ठीक है। कौन है तेलंगाना का वर्तमान राज्यपाल पूछा गया था, कौन थे? तमिल तमिलिसाई और सुंदरराजन था, ठीक है ना। तो ये आपका सही उत्तर हो जाता, ठीक है। तो ये क्वेश्चन पूछा गया था तेलंगाना का राज्यपाल। अगला क्वेश्चन पूछा गया था भारत का सर्वोच्च पर्वत शिखर कौन सा है? तो ये है आपका कंचनजंगा, जिसकी ऊंचाई की बात करेंगे तो पचासी सौ छियासी मीटर है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी पूछा गया था। पित्तरस शरीर के किस भाग से स्रावित होता है? तो पित्तरस जो है सो यकृत यानी लीवर से स्रावित होता है, ये भी पूछा गया था। उसके बाद ये क्वेश्चन था कि जीएसटी किस प्रकार का टैक्स है? तो ये आपका इनडायरेक्ट टैक्स होती है जीएसटी, ठीक है। Goods service goods goods and service tax जो होती है ये आपका हो जाएगा अप्रत्यक्ष कर यानी इनडायरेक्ट टैक्स होती है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन ये पूछा गया था कि प्रस्तावना में स्वतंत्रता, समता, बंधुता का सिद्धांत किस देश से लिया गया था, ये था, ठीक है। चलिए देख लेते हैं इसको।
किस देश ने अपनाया था? तो ये आपका कौन सा देश था? तो ये आपका था फ्रांस, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि एच टी टी पी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो एच टी टी पी का फुल फॉर्म जो होता है हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल होता है, ठीक है, हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। सांसद आदर्श ग्राम योजना, सांसद आदर्श ग्राम योजना का प्रारंभ कब हुआ था? तो ये जो हुआ था 11 अक्टूबर 2014 को हुआ था, जयप्रकाश नारायण के पुण्यतिथि पर हुआ था, ठीक है। तो 11 अक्टूबर 2014 ध्यान में रखिएगा, ये क्वेश्चन पूछा गया था। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि चंद्रयान टू किस रॉकेट से लॉन्च किया गया था? तो Chandrayaan two G S L V mark third M I से लॉन्च किया गया था, ठीक है ना, तो ध्यान रखिएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह कहाँ पर देखते हैं आप? तो ये है आपका अजमेर में, और अजमेर कहाँ है? तो राजस्थान में पड़ता है, ठीक है। तो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह अजमेर में है, राजस्थान में पड़ता है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि भारत में स्थानीय स्वशासन के जनक हैं, तो भारत में स्थानीय स्वशासन के जनक है लॉर्ड रिपन, ठीक है, लॉर्ड रिपन। अगला क्वेश्चन पूछा गया था प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना किस मंत्रालय ने जारी किया? तो प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना जो है ये कौशल विकास और उद्यमशीलता मंत्रालय ने जारी किया था। अगला क्वेश्चन था कि कच्चे माल की निकटता किस पर निर्भर नहीं करती है? तो डायमंड एंड मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग, ठीक है, ये जो है से आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन के अकॉर्डिंग। उसके बाद अगला क्वेश्चन था कि राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड 2020 किस कुश्ती प्लेयर को दिया गया? तो ये दिया गया था विनेश फोगाट को, ठीक है, विनेश फोगाट को 2020 में जो है से कुश्ती प्लेयर को यानी राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड दिया गया था विनेश फोगाट को 2020 में। अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि एटीपी, एटीपी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो एटीपी का जो फुल फॉर्म होता है एडोनोस, एडिनोसिन, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट होता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, ठीक है, एटीपी का फुल फॉर्म होता है। सर्वग्राही रक्त समूह कौन सा है? तो सर्वग्राही रक्त समूह ए बी पॉजिटिव होता है। कौन सा होता है? ए बी पॉजिटिव होता है सर्वग्राही, ठीक है। और सर्वदाता जो होता है वो होता है ओ निगेटिव होता है, ठीक है। ये आपका सर्वदाता होता है और ये आपका सर्वग्राही होता है। तो ये पूछा गया था क्वेश्चन, सर्वग्राही रक्त समूह। भारत का प्रथम सुपर कंप्यूटर कौन सा है? तो भारत का प्रथम सुपर कंप्यूटर जो है ये आपका हो जाएगा परम एट थाउजेंड, ठीक है, ध्यान रखिएगा। भारत का सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व कौन सा है? तो नागार्जुन श्री सैलम अभ्यारण्य जो कि आंध्र प्रदेश में है, तो ये जो है भारत का सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व है। संयुक्त राष्ट्र का महासचिव कौन है? तो एंटोनियो गुटेरस है, जो कब से है कार्य, मतलब इनका कार्यकाल शुरू हुआ तो एक जनवरी 2017 से। अगला क्वेश्चन है कि भारत की प्रथम सुपरफास्ट ट्रेन कौन सी है? तो भारत की प्रथम सुपरफास्ट ट्रेन जो थी वो डेक्कन क्वीन, ठीक है, क्या नाम था? डेक्कन क्वीन। संविधान दिवस कब मनाते हैं? तो 26 नवंबर को संविधान दिवस मनाते हैं। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह पर आधारित इन मेमोरियल पेंटिंग किसने बनवाया था? तो ये बनवाया था सर जोसेफ नील पाटन ने। अगला क्वेश्चन है कि थुम्बा, ठीक है, क्या है? Thumba equatorial rocket launching station क्यों महत्वपूर्ण है? तो इसीलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि यह पृथ्वी के भूमध्य रेखा के बहुत करीब है, ठीक है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था गुप्त वंश का संस्थापक किसको माना जाता है? तो ये हो जाएगा आपका श्री गुप्त को, ठीक है, किसको? श्री गुप्त हो जाएगा आपका सही उत्तर। चलिए आप देख लेते हैं आगे। उसके बाद क्वेश्चन था आगे, कौन वेब ब्राउजर नहीं है? तो ये आपका हो जाएगा गूगल, यह एक सर्च इंजन है न कि वेब ब्राउजर है, ठीक है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था कृषि उत्पादन के क्षेत्र में शीर्ष देश कौन सा है? तो कृषि उत्पादन के क्षेत्र में शीर्ष देश पर जो है ये आपका अमेरिका है। चौथा यानी चौसा का युद्ध किनके मध्य और कब लड़ा गया था? तो चौसा का युद्ध जो है सो हुमायूं और शेरशाह के बीच लड़ा गया था और कब? तो पंद्रह सौ उनचालीस ईस्वी में। प्रधानमंत्री के पद से त्याग देने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? तो ये थे मोरारजी देसाई, ठीक है, मोरारजी देसाई थे। उसके बाद है कि पहली मानव निर्मित फाइबर कौन सा था? तो रेयॉन, ठीक है, पहला ये मानव निर्मित जैसो फाइबर था रेयॉन। आरबीआई की स्थापना पूछा गया था कब हुई थी? तो ये एक अप्रैल 1935 को हुई थी। उसके बाद उनतीस दिसंबर फर्स्ट शिफ्ट में जो क्वेश्चन था वो पूरा हो गया है। अब जो करेंगे वो करने वाले हैं कब का? उनतीस दिसंबर का और सेकेंड शिफ्ट का, ठीक है। चलिए तो ये रहा आपके सामने क्वेश्चन, सार्क का मुख्यालय कहाँ है? तो ये हो जाएगा आपका काठमांडू नेपाल में है सार्क का मुख्यालय। उसके बाद गीत गोविंद के रचयिता कौन है? तो गीत गोविंद के रचयिता जयदेव है, ठीक है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि विश्व पर्यावरण दिवस 2020 कहाँ आयोजित हुआ है? तो 2020 में जो विश्व पर्यावरण दिवस हुआ है वो कोलंबिया में हुआ है, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन, भारत के शिक्षा मंत्री कौन है? तो रमेश पोखरियाल निशंक, ठीक है। अभी तो चेंज हो गए, अभी धर्मेंद्र प्रधान है, लेकिन उस समय रमेश पोखरियाल निशंक थे, ठीक है। तो ये पूछा गया था। उसके बाद क्वेश्चन था कि नींबू के रस का पीएच मान कितना होता है? तो नींबू के पीएच रस का पीएच मान 2.4 होता है। संविधान का जनक किसे कहा जाता है? तो संविधान का जनक डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है कि विमुद्रीकरण के समय आरबीआई के गवर्नर कौन थे? तो विमुद्रीकरण के समय आरबीआई के गवर्नर उर्जित पटेल थे, ठीक है।
अगला क्वेश्चन पूछा गया था अरब सागर में गिरने वाली नदी कौन सी है? तो हो जाएगा सिंधु नदी, नर्मदा नदी और ताप्ती नदी। अगला क्वेश्चन था कि इंटेल आई नाइन क्या है? तो माइक्रो प्रोसेसर है इंटेल आई नाइन। उसके बाद अगला क्वेश्चन पूछा गया था आईपीएल 2020 के विजेता टीम कौन सा है? तो आईपीएल 2020 में जो विजेता टीम है वो मुंबई इंडियन है। कौन है? मुंबई इंडियन। यूनेस्को का मुख्यालय पूछा गया था जो कि फ्रांस का पेरिस में है, ठीक है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था जातक कथाओं का संबंध किससे है? ये किससे है? तो ये है महात्मा बुद्ध के पूर्व जन्म से, ठीक है। उसके बाद पूछा गया था कि पाइथन क्या है? तो पाइथन के बारे में चलिए देख लेते हैं पाइथन क्या है। तो ये रहा आपके सामने, पाइथन एक प्रोग्रामिंग भाषा है। क्या है? एक प्रोग्रामिंग भाषा है। कैबिनेट मिशन भारत कब आया था? तो कैबिनेट मिशन 1946 में जो है सो भारत आया था। अगला क्वेश्चन है कि दक्षिण पूर्वी एशिया राष्ट्रों का संगठन यानी आसियान का में देशों की कितनी संख्या है? तो इसमें हो जाएगा आपका दस। कितना है? दस है। आसियान में जो देशों की संख्या है दस है। और सार्क में कितना था? तो सार्क में आठ। ठीक है, अभी पीछे बताया ना, उसमें आठ देश है और इसमें आसियान आसियान जो है इसमें दस है। भारत में कुल कितने हाई कोर्ट पूछा गया था? तो टोटल पच्चीस है। नया में कौन सा हाई कोर्ट है? तो अमरावती भी है, अमरावती है। इसरो ने पंद्रह फरवरी 2017 को कितने उपग्रह लॉन्च किए थे? तो इसरो ने पंद्रह फरवरी 2017 की बात किया है तो एक सौ चार हो जाएगा, ठीक है। कितने उपग्रह लॉन्च किए थे? तो एक सौ चार किए थे। भारत की सबसे लंबी सड़क कौन सी है? तो भारत की सबसे लंबी सड़क चेनानी नासरी सुरंग हो जाएगा, जो कहाँ है? जम्मू कश्मीर में है, ठीक है, चेनानी नासरी सुरंग। अगला क्वेश्चन था उत्तरी अमेरिका का सबसे बड़ा देश, तो उत्तरी अमेरिका का सबसे बड़ा देश कनाडा को माना जाता है। अगला क्वेश्चन है कि किस कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता महात्मा गांधी ने की थी? तो ये उन्नीस यहाँ बेलगांव में जो हुआ था उसका किए थे। और कब हुआ था? ये बेलगांव में 1924 में हुआ था, जिसका महात्मा गांधी ने किए थे। अगला क्वेश्चन है कि संसद की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? तो ये करता है लोकसभा अध्यक्ष करता है संसद की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता। उसके बाद अगला क्वेश्चन ये पूछा गया था कि समग्र शिक्षा अभियान, ठीक है, किस कक्षाओं के लिए है? तो प्राथमिक से लेकर के बारहवीं तक है, ठीक है। समग्र शिक्षा अभियान प्राथमिक से लेकर के बारहवीं तक है। विटामिन बी वन की कमी से कौन सा रोग होता है? तो बेरी बेरी होता है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था कावेरी नदी जल विवाद किन राज्यों के मध्य है? तो कावेरी नदी जल विवाद जो है सो तमिलनाडु और कर्नाटक के मध्य है। इब्न बतूता किस देश का नागरिक था? तो इब्न बतूता मोरक्को का नागरिक था।
उसके बाद है कि जीवाणु के कारण होने वाली बीमारी कौन सा है? तो टाइफाइड हो जाएगा एक और एक हैजा हो जाएगा। ये दोनों क्या है? जीवाणु यानी बैक्टीरिया से होने वाले रोग हैं। जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? तो ये आप कहाँ देखते हैं? उत्तराखंड में देखते हैं। तो ये आपका उत्तराखंड सही उत्तर होगा। 2019 में भारत रत्न किसे मिला था? प्रणब मुखर्जी को मिला था, नानाजी देशमुख को और भूपेन हजारिका को। इन तीनों को मिला था 2019 में भारत रत्न। जीएसटी का फुल फॉर्म क्या होता है? गुड्स एंड सर्विस टैक्स होता है, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन ये पूछा गया था कि इकहत्तरवें गणतंत्र दिवस 2020 के मुख्य अतिथि कौन थे? तो ब्राजील के राष्ट्रपति जायर बोल्सोनारो थे। इकहत्तरवें गणतंत्र दिवस 2020 में मुख्य अतिथि के रूप में आए थे ये। अगला क्वेश्चन है जादूगोरा की, ठीक है, जादूगोरा की खाने खाने जो है से किस खनिज हेतु प्रचलित है जादूगोरा? तो वहाँ जो है से यूरेनियम के लिए जो है से प्रचलित है जादूगोरा। अगला क्वेश्चन है सुपरसोनिक मिसाइल कौन सा है? तो ब्रह्मोस जो है वो सुपरसोनिक मिसाइल है। और ब्रह्मोस कौन कौन मिलकर बनाया था? एक आपका इंडिया, ठीक है, और एक आपका हो जाएगा रुसिया, मतलब रूस हो जाएगा, रसिया, ठीक है। ये मिल करके जो है सो ब्रह्मोस बनाए थे। और ब्रह्मोस जो है एक supersonic cruise supersonic cruise missile है, ठीक है। और बात कर लेंगे यहीं पर निर्भया का, तो निर्भया जो है आपका, ये आपका हो जाएगा सबसोनिक क्रूज मिसाइल, ठीक है। निर्भया जो है सो आपका मतलब सबसोनिक क्रूज मिसाइल हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देख लेते हैं आगे। तो ये तो हो गया पूरा, ठीक है ना। तो अब जो है सो अब हम लोग करने वाले जो हैं से 29 दिसंबर का पूरा कंप्लीट हो गया है। अब हम लोग करने वाले हैं 30 जनवरी में जो क्वेश्चन पूछा गया था उन सभी के बारे में हम लोग देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो उसका नेक्स्ट वीडियो आएगा कल, तो उसमें हम लोग देखने वाले हैं 30 दिसंबर का क्वेश्चन कौन कौन सा पूछा गया था। तो इसी तरह से हम सारा जितना भी शिफ्ट में क्वेश्चन हुआ सारा मैं कंप्लीट करवा दूंगा, ठीक है। तो टेंशन एकदम नहीं लेना है। चलिए मिलते हैं फिर कल, मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। तब तब के लिए thank you for watching this video, love you all, take care, bye.